Hello friends, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं न्यू वर्ल्ड YouTube channel. दोस्तों, आप सभी के लिए गुड न्यूज है और आज का ये वीडियो काफी खास होने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। जी हां फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में दो वैकेंसी की अपडेट है। सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की नई वैकेंसी के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में आई नई वैकेंसी की। दोनों ही सीधी भर्ती है बिना एग्जाम के। सो फ्रेंड्स, इन वैकेंसी के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, कौन कौन से स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, आवेदन कब से कब तक चलेंगे, सारी जानकारी आपको डिटेल्स में मिलने वाली है। तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए इसी प्रकार सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले लेकर आते हैं। तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। और रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ घंटी का बेल आइकन जरूर दबाएं। प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट्स के बारे में जो कि निकाली जा रही है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से और बार्क की तरफ से। दोनों ही वैकेंसी सीधी भर्ती है, दोनों ही नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं ऑफिशियली। यहां पर फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात आपके लिए यही है कि इस वैकेंसी के लिए आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, दोनों ही वैकेंसी में आपकी कोई भी एग्जाम नहीं है, सीधी भर्ती है। तो फ्रेंड्स इस साल 2021 में आप जो है सरकारी नौकरी पा सकते हैं, वो भी बिना एग्जाम के। सैलरी आपको जबरदस्त मिल रही है, 40,000 प्लस जो है आपको पर मंथ सैलरी मिल रही है। So friends Hindustan aeronautics limited के लिए जो आवेदन करने की लास्ट डेट है वो है 13 मार्च 2021 अप्लाई करने की। ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है, दोनों ही वैकेंसी के लिए भारत के किसी भी राज्य में आप रहते हैं तो आप सभी मेल और फीमेल स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप 10वीं पास हैं, 12वीं पास हैं, ग्रेजुएट पास हैं या फिर आईटीआई डिप्लोमा डिग्री पास है तो आप सभी के लिए इन दोनों वैकेंसी के अलावा आ चुकी है बम्पर भर्तियां, जो कि railway, SSC, bank, police, army, post office, इन सभी सरकारी विभागों में भर्तियां आ चुकी है, जिनकी सभी जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी Official Website पर tips viral buzz dot X Y Z पर। तो आज ही गूगल में सर्च करें tips viral buzz dot X Y Z. जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे आप सीधा हमारी Official Website पर आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर 1 वैकेंसी की, जो कि निकाली जा रही है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर बार्क की तरफ से। जी हां फ्रेंड्स, जूनियर रिसर्च फेलो की ऑफिशियल नोटिफिकेशन फिर से जारी हो चुकी है। टोटल वैकेंसी 105 है, अप्लाई केवल आपको ऑनलाइन ही करना होगा। सिलेक्शन प्रोसेस में आप जैसा कि यहां पर चेकआउट कर सकते हैं कि यहां पर केवल आपको अप्लाई करना है और यहां पर केवल आपको अप्लाई करने के बेसिस पे, आपकी क्वालिफिकेशन के बेसिस पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, उसके बाद आपको केवल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सो फ्रेंड्स यहां पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है। वहीं बात करते हैं सैलरी की, तो चालीस हजार रुपए।
रुपए पर मंथ आप जो है यहाँ पर सैलरी भी पा सकते हैं, जो कि काफी हैंडसम सैलरी है। जॉब लोकेशन जो है ऑल ओवर इंडिया की है और ऑल इंडिया के एक मेल और फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो किसी भी राज्य में आप रहते हैं तो आप अप्लाई जरूर कीजिएगा। वहीं एज लिमिट जो है यहाँ पर मैक्सिमम 28 साल है, उसके अलावा आईसीयू में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं बात करते हैं एप्लीकेशन फीस की, तो फ्रेंड्स यहाँ पर फॉर ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए पाँच सौ रुपये है और S C, S T, P W D और फीमेल और एक्स सर्विसमैन के लिए बिल्कुल फ्री है। तो यहाँ पर रिजर्व कैंडिडेट्स के साथ साथ फीमेल के लिए भी बिल्कुल फ्री है एप्लीकेशन फीस। पेमेंट आप जो है अदर कैंडिडेट्स जो है ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो फ्रेंड्स यहां पर अगर आप ग्रेजुएट पास हैं रिलेवेंट डिसिप्लिन में या फिर अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट पास हैं रिलेवेंट डिसिप्लिन में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आवेदन कब से कब तक चलेंगे? आवेदन की जो लास्ट डेट है वो बढ़ा दी गई है। जी हाँ फ्रेंड्स, पहले इसकी लास्ट डेट ही अप्लाई करने की 15 जनवरी, लेकिन अब इसकी लास्ट डेट बढ़ा दी गई है। इसका नोटिस जारी कर दिया गया है, 31 मार्च इसकी लास्ट डेट हो चुकी है। ये रहा लास्ट डेट बढ़ाने का ऑफिशियल नोटिफिकेशन, यहां पर आप चेकआउट कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है इसकी एक्सटेंड कर दी गई है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सेकंड नंबर की वैकेंसी की, जो कि निकाली जा रही है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा। जी हाँ फ्रेंड्स, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा नोटिफिकेशन जारी हो चुका है सीधी भर्ती का। यहां पर कौन कौन सी पोस्ट है, फिटर की है, टर्नर की है, मैकेनिस्ट की है, कारपेंटर की है, मैकेनिस्ट की है, ग्राइंडर की है, इलेक्ट्रीशियन की है, ड्राफ्टमैन की है। काफी सारी वैकेंसीज है जो आप यहां पर आकर के हमारी Official Website पर आकर के चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों बड़ी भर्ती है, टोटल वैकेंसी है चार सौ पचहत्तर, जो कि बड़ी भर्ती देखने को मिल रही है। इस वैकेंसी के लिए भी ऑल ओवर इंडिया के मेल और फीमेल स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। वहीं बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहां पर आपकी जो है मेरिट के आधार पर ही आपकी सिलेक्शन होगी और यहां पर आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा जो एज ए अप्रेंटिस के द्वारा आपको दिया जाता है वही आपको मिलेगा, ठीक है। और यहां पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं के साथ आईटीआई होना अनिवार्य है। अगर आप दसवीं आईटीआई पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ट्वेल्थ भी हैं, ग्रेजुएट भी हैं, तब भी आपको आईटीआई बेस पे अप्लाई करना होगा, ठीक है। आवेदन कब से कब तक चलेंगे, तो 13 मार्च 2021 इसकी लास्ट डेट है। आवेदन करने का लिंक ये रहा नोटिफिकेशन के साथ में। तो दोस्तों दोनों ही वैकेंसी के आवेदन शुरू हो चुके हैं, आज ही अप्लाई कीजिएगा। आपको आवेदन करने को लेकर के कोई भी प्रॉब्लम से या फिर इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी समस्या आ रही है तो कमेंट जरूर कीजिएगा, हम आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.